गाइस यह है जोलो चिप दुनिया की सबसे तीखी मिर्ची कैरोलाइना रीपर से बनी हुई चिप्स दोस्तों यह जो है इसको खाने के बाद में हालत हो जाती है खराब बहुत बहुत ज़ादा तीखी है तो भाई हमने जो है इस मिर्ची को खा कर भी देखा है इस मिर्ची को चॉकलेट में mix किया था वो चॉकलेट ऐसी होगी जैसे मिर्ची से भरी है चॉकलेट का टेस्ट हो गया सिरफ मिर्ची रंग खतरनाक वाली तो आप लोग पता नहीं क्यों डिमांड किये जा रहे है और आपने कहा कि अब जो है जोलो चिप को मिक्स कीजिए मैगी के अंदर जोस्तों ये है नॉर्मल मैगी जो की दो मिनट में तयार होती है सिंपली क्या करेंगे कि भाई मैगी बनाएंगे लेकिन उसमें जोलो चिप को डाल देंगे पीस करके और फिर देखते हैं कि जो मैगी है उसका कैसा टेस्ट आता है उसको खा करके देखें किया हम इसको खा पाएंगे कितनी मिर्ची लगेगी I am not sure तो फटा बज़े शुरू करते हैं आप इस वीडियो के लिए नीचे जो like का बटन है वो जरू से दबा दीजे भाई like का बटन द करेंगे मैगी के साथ में और यहां पर सबसे वेले मैगी बनानी बढ़ाएं तो उसके लिए इस बरतन में मैं डाल रहा हूं पानी और फटावट से इसको करते हैं गरμ तो यहां पर पानी एक्दम बड़िया से ऊबल रहा है अब हमको मैगी का पैकेट लेना है और मैं जो ह है वो तो आएगा इसमें तो भाई यह गया इसमें मैगी मसाला नॉर्मल वाला मसाला इसको भी कर देते हैं और अब बारी है जोलो चिप को प्रपेर करने की, क्योंकि ऐसे तो इसमें नहीं डाल सकते, इसको साइड में करके जोलो चिप के उपर आते हैं, इसको निकालते हैं और इसके अंदर निकलती है भाई इस तरीके की यह चिप्स दुस्तों ये बनी है कैरोलाइना रीपर से, ठोल लेते हैं और मैं आपको पहले तो मिर्च दिखाता हूं फिर इसके बॉक्स के ऊपर क्या लिखा वो भी दिखाऊंगा वार्निंग लिखिए तो भाई यहां पर जो चिप्स है उसको मैं निकाल रहा हूं इसके अंदर और यहां पर जी आ गई भाईया जोलो चिप्स सारी सीरियसली खराब होजाती है भाई साभ यह जो चिप्स जाती है 200 two- Brooklyn but the 12 ready where the da RAW यहां पर इसका यह पर इस पर लिखा हुआ था है यह rack ological अर्शे हुआ दो बोलता हूं कि भाई कोई भी नी करें जो जो है इसकी बहुत तो भड़ी यहां पर जो आप लोग देखो कि मैंने कूट दी है अब हमारे मेंगी को वापस से सेंटर में लाते है और इसके अंदर इसको डाल देते हैं अदे भाई ये निकल नहीं रही तो यहाँ पर उत्तिरी अभे शाले तो गाईज यहाँ पर मैंने सारी की सारी जो जो लोची पर वो डाल दी दे हो यह है तो अब इसको भी बढ़िया से मिक्स कर लेते हैं मैगी अल्मोस्ट रेडी हो चुकी है तो भाई I think यहाँ पर सब कुछ रेडी हो चुका है यहाँ पर मैं कर रहा हूँ गैस्टोब को बंद इसको उठाते हैं और आपके सामने पेश है सबसे तीखी मिर्ची से बनी हुई मैगी और इसको निकाल लेते हैं इस प्लेट में और गाईज आप जो है इसको थोड़ा सा होने देते हैं उसके बाद में टेस्ट करेंगे लेकिन इसका जो लुक है वो मैं आपको सही बताऊं तो मुझे एकदम नॉर्मल लग रहा है कुछ भी डिफ्रेंट नहीं लग रहा कुछ भी एकदम जो नॉर्मल मैगी है वो लग रही है अगर किसी को यह दे देना तो खु को आलत कराब हुई जब फर्स टाइम खाया था ना चलो थंडा होने देते हैं थोड़ा तो यहां पर दो तीन मिनट के बाद में जो मैगी है वो हालां कि ज्यादा थंडी तो नहीं लेकिन ऐसी हो चुकी है कि मैं इसको खा सकता हूं और यहां पर पता है मैं किसी को भी रिक आपको इसका बॉक्स भी दिखाऊंगा बाद में ठीक है यहां पर देखते हैं आप गाइज अब एक बात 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 आपको शहीं मिर्ची बहुत तेज है लेकिन ऐसा नहीं है मुझे मैगी का थोड़ा टेस्ट आया उस वैसे मुझे अच्छा लगा शुरू में लेकिन मैगी तो अंदर जा चुकिए बट अब सिरफ जो मुह में जलन रह गई है होगा इस यह जो है मैं आपको सची बता हूं यह बहुत ज्यादा मिर्ची वाली मैगी है नॉर्मल मिर्ची अगर हम इसमें डालते तो यह लाल जाती ना तो भी इतनी जलन नहीं होती इसमें तो दिख भी नहीं रही कि जोड़ोचिप मेक्स है मैं बदा वागर किसी को मिक्स करके दे दो ना वंदा खुच हो जाएगा लें जब खायेगा ना तो इसक्या हलात मेरी जैसी हो जाएगी आप में बात करने की टोन से बदा स जो पानी है सिरफ ठंड़क देता है लेकिन आपको इंटर्सिंग बताता हूं मिर्ची जो है उसमें जो चीज जलन पेदा करती है ना वो कैप्शे सिंगर कुछ होता है जो की पानी में नहीं गुलता यानिकि अगर आप इसी को जोलोचिपी या कोई मिर्ची अब जल रहा ह आप किसी को जोलोचिपे कोई भी मिर्ची हने ले देंगे उसके बाद पानी देंगे ना जब तक पानी मुह में है हंडग मिलेगी जैसे बानी गया कोई फरक नहीं पड़ेगा क्योंकि पानी में वह गुलता ही नहीं हो साफ नहीं होता उसके लिए दूद चास दही मिल्क मेरी प्रोड़क्ट किये काम करते हैं तो भाई चास दो मुझे भाई लेना बढ़ेगा और यह जो है मुझे पता है कि मेरी जो जलान इसको काफी कंबर नहीं होट जल रहा है यहां से बहुत तेज सची में इंस्टन रिलीफ मिलता है जो जलान है वो 50 परसेंट हो लेकिन आप लोग सोचो मैंगी कितनी होती है किती होती बाई 75 ग्रैम 75 ग्रैम है मैंगी और जो हमारी जोलो चिप है देखो मैं दिखाता हूं यह है सिरफ सिरफ पांच ग्राम सेवंटी नहीं में पांच मिला सोचो पिर भी अधर सा्रास जोलो चिप का हो तो कि अ मर यहां बर इसकें पांच चाह Ahmad अansas के नहीं जिखाय करना हम्ने हमारा काम कीया आप आपका था नहीं किये अखाया इसको च én down पादेना यार बटन प्लीज छोड़के मठ जाना प्लीज वीडियो अगर आपने अब तक देखाया तो लाइक दबना चाहिए जिसने सब्सक्राइब नहीं किया कर लो भई आप लोगों के लिए कर रहे हैं सायर एक्सपेमेंट बूट जल रहे हैं चलो भई खदम करते हैं व मैं को बैठना वड़ेगा भाई गहीं पर क्या तू इसको लेके दूसरे भाई बंत करना इसको आरे